प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थी नाम में हम आपका अभिनंदन करते हैं। मैं ShivShankarTiwari आज एक वचन आपके सामने रखना चाहूँगा। ये वचन है दूसरा इतिहास, उसका पहला अध्याय और उसकी ग्यारह से लेकर बारह आयत तक। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, परमेश्वर ने सुलेमान से कहा, तेरी जो ऐसी इच्छा हुई, अर्थात तूने ना तो धन संपत्ति मांगी है, ना ऐश्वर्य और ना अपने बैरियों का प्राण और ना अपनी दीर्घायु मांगी, केवल बुद्धि और ज्ञान का वर मांगा है, जिससे तू मेरी प्रजा का, जिसके ऊपर मैंने तुझे राजा नियुक्त किया है, न्याय कर सके। इस कारण बुद्धि और ज्ञान तुझे दिया जाता है और मैं तुझे इतना धन संपत्ति और ऐश्वर्य दूंगा जितना ना तो तुझसे पहले किसी राजा को मिला और ना तेरे बाद किसी राजा को मिलेगा। जी हाँ, हम इस वचन को पढ़ते हैं। यहाँ पर सुलेमान कितनी सुंदर बात परमेश्वर से मांग रहा है, कितनी सुंदर इच्छा को प्रकट कर रहा है। जब परमेश्वर उसके सामने आते हैं और परमेश्वर कहते हैं, मांग, तुझे क्या चाहिए, मैं तुझे मुंह मांगा वर दूंगा। तब सुलेमान कुछ और नहीं मांगता है, ना ही वो दीर्घायु मांगता है, ना ही वो कहता है प्रभु मुझे अमर कर दे, ना ही वो कहता है कि मुझे धन संपत्ति दे दे, लेकिन वो एक सुंदर चीज़ जो कि परमेश्वर के राज्य के लिए समर्पित थी, वो बुद्धि और वो ज्ञान मांगता है। उसे परमेश्वर के राज्य की चिंता थी, क्योंकि परमेश्वर ने उसे अपने राज्य पर, इज़राइल पर राजा नियुक्त किया, और उसे परमेश्वर के राज्य की इतनी चिंता थी कि उसने अपने प्राण तक को, अपनी दीर्घायु को भी नहीं मांगा, अमरता को भी नहीं मांगा उसने, न धन संपत्ति को मांगा। वो कहता है, प्रभु मुझे तू बुद्धि दे, मुझे ज्ञान दे कि मैं कैसे तेरे राज्य को बढ़ा सकूं, कैसे तेरे राज्य को सही तरीके से लीड कर सकूं, मुझे वो बुद्धि और वो ज्ञान दे। परमेश्वर इतने प्रसन्न होते हैं, वो कहते हैं कि तूने और कुछ नहीं मांगा, तू मांग सकता था, लेकिन तूने मेरे राज्य की सुधि ली, तूने मेरे राज्य के लिए तत्परता को, समर्पण को दिखाया है, इसलिए बुद्धि और ज्ञान जिसे तू मांग रहा है वो तो तुझे मैं दूंगा ही दूंगा, साथ में मैं तुझे इतना धन, ऐश्वर्य और संपत्ति दूंगा जितना आज तक न किसी राजा के पास थी ना होगी। अगर आज आप भी सोचते हैं कि मैं भी परमेश्वर से आशीषों को प्राप्त करूं, तो आज आप भी परमेश्वर के राज्य के लिए समर्पित हो जाइए। यदि आप परमेश्वर के राज्य को बढ़ाने के लिए उसकी सेवा में समर्पित हो जाएंगे तो परमेश्वर भी आपके राज्य को बढ़ाने के लिए समर्पित हो जाएगा। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि पहले तुम मेरी, मेरे राज्य की और मेरी धार्मिकता की खोज करो, तो ये सब वस्तुएं तो तुम्हें अपने आप मिल जाएंगी।
अगर आप परमेश्वर के राज्य के लिए समर्पित हो जाएँगे तो परमेश्वर फिर आपके घर को भी बनाने में पीछे नहीं हटेगा। यदि आप उसके घर को बना रहे हैं तो वो आपके घर को बनाएगा। अगर आप उसके राज्य की ज़रूरतों को पूरा कर रहे हैं, लोगों को सुसमाचार बांट रहे हैं, आत्माओं को जीत रहे हैं, उसके नाम को आप हर जगह फैला रहे हैं, उसके नाम की महिमा कर रहे हैं, तो वो भी आपके नाम की महिमा करेगा। वो भी आपको पूछ नहीं लेकिन सर ही ठहराएगा। वो कहता है कि कोई भी भली वस्तु मैं तुझसे रखना छोड़ूँगा, ना ही तुझे किसी प्रकार की कमी होगी, ना ही घटी होगी। सच में परमेश्वर कहते हैं कि तुम मेरे हाथ के नीचे बने रहो ताकि मैं सही समय में तुम्हें उठाऊं। उसका वादा है कि मैं ना कभी तुम्हें अनाथ छोड़ूँगा, ना कभी त्यागूंगा। आप उसके राज्य के लिए समर्पित हो जाइए, अपने प्राण, अपनी आत्मा, अपनी देह और जो कुछ भी उसने आपको दिया है सब कुछ परमेश्वर के राज्य के लिए लगा दीजिए। परमेश्वर भी आपके लिए सब कुछ लगा देगा। प्रभु यीशु मसीह इस वचन के द्वारा हमारे हृदय को आज परिवर्तित करें। अगर आपकी कोई गवाही या प्रार्थना निवेदन है, आप हमें 6395893171 पर भेज सकते हैं। प्रभु के राज्य के लिए वरदानों को मांगिए, प्रभु आपको बाकी सब कुछ जो भी आपके लिए आवश्यक है वो दे देगा। Praise the Lord.